Hello and welcome to sports तक। इस आईपीएल एक नई शुरुआत हुई थी, वो नियम था impact player rule. Mumbai Indians और मुकाबला हुआ पंजाब किंग्स के बीच में, वहां पर भी इंपैक्ट प्लेयर की धूम रही, लेकिन स्काई सूर्यकुमार यादव ऑब्वियसली वो इंपैक्ट प्लेयर थे, वो आए, उन्होंने गेम में इंपैक्ट भी दिखाया, लेकिन स्काई एक इंपैक्ट प्लेयर है ये तो हमें पहले ही पता चल चुका था। बीते साल जिस तरीके की उन्होंने परफॉर्मेंसेस दी थी टी ट्वेंटी क्रिकेट में, कमाल की परफॉर्मेंसेस थी, लेकिन थोड़ा सा बीच में जो डिप आया था ऑस्ट्रेलिया वाला, एक उन्होंने टेस्ट मैच खेला, फिर ऑस्ट्रेलिया की ओडीआई सीरीज, फिर आईपीएल की शुरुआत भी नहीं हुई, तो थोड़े से सवाल भी उठे कि यार स्काई के फॉर्म को ये क्या हो गया, उनके फेवरेट फॉर्मेट में स्काई थोड़े से फीके क्यों नजर आ रहे हैं। लेकिन स्काई ने वापसी कर लिया, जबरदस्त वापसी करी और एक बहुत बड़ी वजह रही है कि सूर्यकुमार यादव की जो परफॉर्मेंसेस रही हैं, उन्होंने जिस तरीके से Mumbai Indians के लिए कंट्रीब्यूट किया है, पर्टिकुलरली बीते दो मुकाबलों में, तो जैसे मैंने कहा कि इस मुकाबले में आए तो एज एन इंपैक्ट प्लेयर थे, लेकिन वो वाकई में एक इंपैक्ट प्लेयर हैं, ये इंडियन क्रिकेट और वर्ल्ड क्रिकेट पहले ही जान चुका था, और इसीलिए सूर्यकुमार यादव हैं BPCL Bharat Petroleum Corporation Limited performer of the day. हालांकि सूर्यकुमार यादव खुश नहीं थे। अब सूर्यकुमार यादव खुश क्यों नहीं है, इस पर बात करेंगे कि उनके खुश ना होने की वजह क्या है, जहां पर उन्होंने मैच जिता हुए एक पारी खेली है। साथ ही साथ सूर्यकुमार यादव ने बात करते हुए यह भी बताया मुकाबले के बाद, और उन्होंने बोला है कि जिस सिचुएशन में मैं आता हूं मैं इसी तरीके की क्रिकेट खेलने के लिए तैयार रहता हूं। और उन्होंने बोला है कि जैसे बाकी बल्लेबाज जो आप उस पोजीशन पर बल्लेबाजी करते हुए देखते हो, तो उनके लिए हम बात करते हैं पावर गेम की। तो स्काई ने कहा है कि मेरे पास वो पावर गेम नहीं है, और वो हम भी जानते हैं, और जिस तरीके से बट उनके पास जो टाइमिंग है, जो शॉट्स की रेंज है, जिस तरीके से वो फील्ड को मनूवर करते हैं, वहां पर शायद कहीं ना कहीं जो बड़े से बड़े खिलाड़ी रहे हैं पावर गेम वाले, वो उनके ऊपर भी भारी पड़ जाते हैं। और इसीलिए कल जब सूर्यकुमार यादव ने पारी खेली तो सबने बोला यार कि कमाल की बैटिंग है और इन्हें कोई आउट करे तो करे कैसे। फील्ड में जो तब्दीलियां कप्तान करता है वो अगली बॉल पर वहीं पर शॉट मारते हैं जहां से फील्ड से बदलाव किया गया हो। तो ऐसे में स्काई को रोकना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है, और अगर आपने स्काई को नहीं रोका तो आप Mumbai Indians को नहीं रोक पाओगे। और हम क्यों कह रहे हैं कि भाई the real impact player Suryakumar Yadav और उनकी परफॉर्मेंसेस कैसे रही हैं, किस तरीके से रही हैं, एक नजर थोड़ा सा उस पर भी डाल देते हैं। Mumbai Indians से खेलते हुए सूर्यकुमार यादव का सीजन जैसे हमने बोला वैसे स्टार्ट नहीं हुआ था, और ना ही Mumbai Indians का स्टार्ट हुआ था। आरसीबी के अगेंस्ट पंद्रह रन बनाए थे, सोलह गेंदों पर मुकाबला हारे थे। चेन्नई सुपर किंग्स के अगेंस्ट एक रन बनाया, दो गेंदों पर मुकाबला हारे थे। दिल्ली कैपिटल्स के अगेंस्ट फर्स्ट बॉल डक, ये मुकाबला हालांकि जो है Mumbai Indians जीती थी आखिरी ओवर में, लेकिन यहां तक सवाल बड़े ज्यादा हो रहे थे यार कि अब क्या होगा। लेकिन then sky ने एक अच्छी पारी खेली, कोलकाता नाइट राइडर्स तिरतालीस रन पच्चीस गेंद। यहां पर आपको दिखता है स्काई का जो इंपैक्ट वाले रन हम कहते हैं, और ये सारे रन मिडिल ओवर्स में बीच में आते हैं जहां पर अमूमन बाकी खिलाड़ी थोड़े से स्लो हो जाते हैं, लेकिन स्काई अपना गेम जो है नेक्स्ट लेवल लेकर जाते हैं। एसआरएच के अगेंस्ट सात रन आए, तीन गेंदों पर जल्दी आउट हो गए, बट टीम मुकाबला जीत गई थी। अब पंजाब किंग्स सत्तावन रन बनाए थे 26 गेंदों पर पर यह मुकाबला Mumbai Indians हार गई थी वानखेड़े के अंदर और स्काई की विकेट ही टर्निंग पॉइंट थी। अब क्यों स्काई दुखी थे, उदास थे, सैड थे, ये बताएँगे आपको। अगला मुकाबला गुजरात टाइटंस के अगेंस्ट 23 रन 12 गेंदों पर और यहाँ पर जब स्काई वो पारी खेल रहे थे तो लग रहा था कि शायद मोमेंटम चेंज होगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली स्काई आउट हो गई और मुकाबला भी Mumbai Indians हार गई। फिर ये लास्ट दो गेम्स आप देख रहे हैं जहाँ पर उनतीस गेंद पर पचपन रन और इकतीस गेंद पर छियासठ रन 200 प्लस की रन चेजेस जिनको Mumbai Indians ने आसानी से चेज कर लिया और वहाँ पर दोनों मुकाबलों में Suryakumar Yadav का इंपैक्ट देखने को मिला, उनकी परफॉर्मेंस जो है कमाल की देखने को मिली। तो अब वो खुश क्यों नहीं थे? वो खुश इसलिए नहीं थे क्योंकि जो हमने बताया कि जो मुकाबला पहला हुआ पंजाब किंग्स से घर पर, वहाँ पर भी स्काई आउट हुए और फिर थोड़ी सी वो रन चेज पटरी से उतर गई और Mumbai Indians वो मुकाबला हार गई। तो उनको जैसे हम कहते हैं ना कि बड़ा खिलाड़ी, उसको वो हमेशा देखता है कि मैं और ज्यादा कहाँ पर कितना इंप्रूव कर सकता हूँ। और Suryakumar Yadav क्योंकि आज के मुकाबले को भी, जो बीता मुकाबला रहा माफ कीजिएगा, उसको फिनिश नहीं कर पाए थे, तो उसमें थोड़ा सा वो उस चीज से खुश नहीं था और वो यही चाहते थे, वो इंश्योर करना चाहते थे वो टीम को जो है फिनिश लाइन क्रॉस कर कर लेकर आए। तो इसलिए हम कह रहे हैं यार कि जो इंपैक्ट प्लेयर का नियम है वो तो अब आया है, लेकिन भारतीय क्रिकेट ने और वर्ल्ड क्रिकेट ने Suryakumar Yadav के नजर में देखा कि एक खिलाड़ी जो वाकई अपनी इनिंग से इंपैक्ट डालता है और वो इंपैक्ट हमें अब Mumbai Indians की तरफ से भी दिख रहा है। जो कमाल की पारियाँ दो हाई प्रेशर सिचुएशन में उन्होंने आकर खेली और दोनों मुकाबलों में जब 12 ओवर हो चुके थे, जब रन चेज चल रही थी मुंबई की, तो बीता मुकाबला आपको याद होगा वहाँ पर कुलदीप सेन को टारगेट किया। यही कहते हैं कि ग्रेट प्लेयर्स जो आप एक कहते हैं कि जिनकी जो सोच रहती है और वो देखते हैं, सेंस करते हैं अपॉर्चुनिटी, उन्हें कुलदीप सेन का एक ओवर महँगा लूटा था राजस्थान के मैच में और देन इक्वेशन थोड़ा सा जो है वापस मुंबई के लिए फेवर में आ गई थी। सिमिलरली इस मुकाबले में जहाँ पर पंजाब के सामने वहाँ पर 48 गेंदों पर 100 रन की जरूरत थी, वहाँ पर वो टारगेट करते हैं, भले ही सैम करन आए। बीते मुकाबले में कुलदीप सेन आए थे, उन्होंने देखा कि नए गेंदबाज खेल नहीं रही है सीजन, इनको टारगेट कर सकते हैं, पर वहाँ पर आए सैम करन, जो शायद पंजाब की बात करें तो उनके बेस्ट बॉलिंग ग्रुप में और तीनों ही बराबरी पर आप रहेंगे रखेंगे, अर्शदीप हैं, सैम करन हैं, नेथन एलिस हैं, लेकिन उन्होंने वहाँ पर भी जहाँ पर उनको दिखी गेंद और उनके एरियाज, उनके शॉट्स, उनकी रेंज, उन्हें उनको वहाँ पर भी अटैक कर दिया और उस ओवर में भी रन लूटे और फिर जो है वहाँ से Mumbai Indians की फिर से वापसी करा दी और यहाँ से इक्वेशन चेंज होती है। तो जैसे सेंस करते हैं मैच की सिचुएशन, मैच अवेयरनेस देखते हुए, बस एक कमी जो रह गई जो Suryakumar Yadav ने खुद कही है कि जीत गए सब कुछ ठीक है, लेकिन उनका ये मानना था कि ये मुकाबला उन्हें खत्म करके आना चाहिए था और आने वाले मुकाबलों में भी स्काई की जरूरत Mumbai Indians को रहेगी और जिस तरीके से वो परफॉर्म कर रहे हैं एक बहुत बड़ा फैक्टर है Mumbai Indians की वापसी के लिए। तो ये थी इस मैच की कहानी और इस मैच के Bharat Petroleum Corporation Limited performer of the day Suryakumar Yadav, जिसे हम कहते हैं कभी कभी sky is the limit but sky is limitless. जो शॉट्स की बात कर लें, रेंज की बात कर लें, और जब आते हैं अटैक करने पर तो सामने वाले जो कप्तान हैं, गेंदबाज हैं, वो बस सोचते रहते हैं कि भाई हम करें तो करें क्या, इनको रोकें तो रोके कैसे। तो अगर वीडियो और इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें, शेयर भी करें अपने दोस्तों के साथ। स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। अभी आपसे लेते हैं इजाजत, बहुत बहुत शुक्रिया।